प्रभू, ये विवा मुझे स्विकारिय नहीं है प्रभू, मैं मेरे जीवन का प्रत्तिक्षन आपकी सेवा में समर्पित करना चाहता हूँ, मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरा कोई भी सम्मन्द मेरे भक्ति को विवाजित या बादित करने का कारण बने दंदी विवाद तुम्हें मेरी भक्ति के लिए आयोग क्या कैसे बना देगा उसमें भादा कैसे उत्पन्न कर देगा माता आप क्या और प्रभू के विश में इतनी चुनोत्य पुर्नस्थित्या उत्पन्न हुई फिर भी आप दोनों स्तीर रहें किन्तु मेरे लिए ये संबो नहीं है माता क्योंकि मैं अपने दाइदपक के मार्ग में कोई भी विकर्शन सहनी नहीं कर सकता दंदी मेरे एक प्रश्न का उत्तर दोगे पहले तो तुम केवल मेरे प्रती ही समर्वित थे किन्तो अब अब तुम मेरे साथ साथ पार्वती की भी अरादना करते हो क्यों प्रभू माताप के अरदांग नहीं है आपकी पूरक जिस प्रकार आप उनके पूरक है आप माता के कारण अनंदीत रहते हैं उनके उपस्तिति आपको प्रसन्नता देती है अन्यथा आपको इतना हर्शित उनसे पहले मैंने कभी नहीं देखा है फिर कुमार कार्ति के कजन अशुक सुन्दरी कजन और फिर हमारे गनेश कजन प्रभू इस प्रकार मैंने कहलाश को पूर्ण होते हुए देखा है और ये सब माता के कारण ही हुआ है प्रभू जिस कहलाश में आप वास करते थे उसे माता ने निवास बना दिया इस कहलाश को शंपूर्ण कर दिया अर्थार्थ अर्थार्थ व्यक्ति की पूर्णता हे तु विवा आवस शक्हेनन्दी जैसे स्वामी और हम एक दूसरे के पूरक हैं उसी प्रकार तुम्हारी अर्थांगनी और तुम एक दूसरे के पूरक बनोगे विवाहित जीवन के अनुभूति परिवार का सुख उसके सुख और उसकी सुरक्षा के लिए संगर्च यह सभी अनुभूतियां एक व्यत्पी के दिकास के लिए आने वारे हैं नंदी किन्तु प्रभू मेरे स्वतंत्रता स्वतंत्रतो वो नहीं है नंदी जो विवा के विचार से भैवीत होते हैं क्या संकोच करते हैं क्योंकि स्वतंत्रता तो वो है जो किसी भी विचार से प्रभावित ना हो किसी भी सुख किसी भी दुख से प्रभावित ना हो और जो विक्ति इतना तट्टस्त हो जाकरुको उसकी स्वतंत्रता को तो विवास से भी प्रभावित नहीं होना चाहिए और पिर क्या गनेश, कार्टिके और अशुपसुन्द यह सभी विवा उपरांत परिवर्तित हो गें क्या उनका पिवाहित होना उनकी भक्ति और उनके समर्पन में बादा बन गया नंदी उनकी स्वतंत्रता में बादा बन गया क्या अपने मादा पिता के ब्रदी उनका प्रेम और उनका सेवा भाव घट गया नंदी फिर मेरे एक और उत्तर को ये चिनता क्यों ये भाए क्यों न दे भाए क्यों आज जचिनता की बत्तर को ये चिनता की इचाने भाए.